तिरंगे की कीमत चुकाकर उसे फहराने में जो देशभक्ति की भावना जागती है, वो भला फ्री के तिरंगे में कैसे आ सकती है। ये हम नहीं, हरियाणा भाजपा के अध्यक्ष opdhankhar का कहना है। Dhankhar का कहना है कि देश आज़ादी का अमृत महोत्सव मना रहा है और हर कोई तिरंगे की कीमत चुकाकर उसे फहराना चाहता है। इतना ही नहीं, यहाँ Dhankhar ने यह भी कहा कि तिरंगा कोई पार्टी का झंडा नहीं है जिसे यूं ही बांट दिया जाए, और साथ ही ये भी कहा कि सरकार व संगठन ने ये तय किया है कि तिरंगा बनाने में जितनी भी कीमत लगी है उसे वसूल कर ही देशवासियों को तिरंगा दिया जाए।
तिरंगा जो है वो हर आदमी उसकी कीमत अदा करके लेना चाहता है। ये कोई पार्टियों के झंडे की तरह से नहीं है वैसे ही बांटा जाए। इसलिए तय किया है संगठन ने भी, सरकार ने भी, जो तिरंगे की राशि उस पर खर्च हुई है वो लेकर ही, क्योंकि तिरंगा सबका है और हर आदमी अपना नहीं जबरदस्ती अपना तिरंगा फहराना चाहता है और अपना तिरंगा फहराकर ही वो गर्व और गौरवान्वित।
Dhankhar के मुताबिक तिरंगा किसी पार्टी का झंडा नहीं है और हर नागरिक तिरंगे की कीमत चुकाकर ही उसे फहराना चाहता है। हालांकि ऐसे कितने लोग हैं जो तिरंगे की कीमत चुकाकर ही फहराना चाहते हैं, इसके आंकड़े सरकार या Dhankhar ने नहीं बताए। बहरहाल विपक्षी दलों द्वारा अब ये सवाल उठने लगे हैं कि यदि सरकार द्वारा हर घर तिरंगा अभियान चलाया जा रहा है तो सरकार द्वारा ही हर एक नागरिक को फ्री में तिरंगा दिया जाता तो क्या लोगों में देशभक्ति नहीं जागती? क्या फिर लोग देश की आन बान और शान तिरंगे को गर्व से नहीं फहराते? सवाल तो और भी कई हैं, लेकिन फिलहाल आप एक दफा Dhankhar का ये बयान और सुनिए।
तिरंगा जो है वो हर आदमी उसकी कीमत अदा करके लेना चाहता है। ये कोई पार्टियों के झंडे की तरह से नहीं है वैसे ही बांटा जाए। इसलिए तय किया है संगठन ने भी, सरकार ने भी, जो तिरंगे की राशि उस पर खर्च हुई है वो लेकर ही, क्योंकि तिरंगा सबका है और हर आदमी अपना नहीं जबरदस्ती अपना तिरंगा फहराना चाहता है और अपना तिरंगा फहराकर ही वो गर्व और गौरवान्वित।
opdhankhar को शायद याद होगा, उन्होंने उसी धरती पर खड़े होकर ये बयान दिया है जिस धरती पर बीते दिनों एक वीडियो वायरल हुई थी जिसमें राशन डिपो पर गरीबों को 20-20 रुपए में जबरदस्ती तिरंगा बेचा जा रहा था और गरीब मजबूर होकर तिरंगे खरीद रहे थे। Dhankhar साहब, उन गरीबों को अगर फ्री में तिरंगा दिया जाता तो वो एक नहीं बल्कि 5-5 तिरंगे घर ले जाते और शान से फहराते, लेकिन यहाँ तो राशन डिपो पर गरीबों से ऐसी जबरदस्ती की गई कि पूछिए मत। बहरहाल आपको बता दें कि opdhankhar आज करनाल पहुंचे थे, जहां उन्होंने भाजपा नेताओं की बैठक ली और उसके बाद एक साथ सैकड़ों भाजपा नेताओं ने तिरंगा लहराया। करनाल से ब्यूरो रिपोर्ट, punjab kesari टीवी।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।